हाँ तो दोस्तों क्या हालचाल भाई, आज की इस वाले वीडियो में अपन एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं भाई जिसका इंतज़ार काफ़ी लोग कर रहे हैं, टाटा कर्व के बारे में। भाई इस गाड़ी को मतलब आपको थोड़ा भी इंटरेस्ट है ना तो वीडियो एंड तक देखना। और भाई बात करेंगे आज इस गाड़ी के बारे में क्या क्या अपडेट आने वाले हैं और क्या क्या चीज़ें हैं और कब तक लॉन्च होगी, क्या प्राइसिंग रहने वाली, सब के बारे में बात करने वाले हैं। तो बात करें भाई इस गाड़ी के बारे में तो हाल फिलहाल जो टाटा है उनकी गाड़ियाँ भाई ऐसी आ रही है जैसे 10 साल आगे की गाड़ियाँ हो, फ्यूचरिस्टिक गाड़ियाँ आ रही है। जैसे आप अभी सफारी का अपडेट देख लो, हेरियर का अपडेट देख लो, सब गाड़ियाँ भाई काफ़ी अपडेटेड आ रही है। तो ये भाई उस चीज़ को एक नेक्स्ट लेवल पर लेने वाली है। मेन यूएसपी दोस्तों आपको इस गाड़ी का लुक्स देखने को मिलने वाला है। भाई लुक्स एक नंबर के लुक्स आपको मतलब बिल्कुल फ्यूचरिस्टिक लुक्स आपको इस गाड़ी के देखने को मिलने वाला है। तो फ्रंट से अपन बात करें तो आपको वही टाटा की हाल फिलहाल मतलब जितनी गाड़ियों में आ रही है सफारी वगैरह उस टाइप की डिजाइन लैंग्वेज कैरी फॉरवर्ड करती हुई गाड़ी देखने को मिलने वाली है। फ्रंट से आपको लगभग वही देखने को मिलता है, काफ़ी बोल्ड डिज़ाइन है और काफ़ी फ्लैट सा डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है जो कि काफ़ी एक एसयूवी स्टांस दे रहा है गाड़ी को और काफ़ी बढ़िया लग रहा है। साइड से बात करें तो साइड से आपको जो है फ्लश डोर हैंडल आपको इस गाड़ी के देखने को मिलने वाला है। जैसे हाल फिलहाल अपनी एक्सयूवी सेवन हंड्रेड में आ रहा है ना, वैसे ही आपको डोर हैंडल इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है जो कि भाई काफ़ी बढ़िया है। और रियर की बात करें तो रियर में जो आपको जो है रियर की टेल लाइट भी जॉइंट होती हुई देखने को मिलने वाली है। और ये जो फॉर्मेट है वो BMW X6 का लग रहा है बिल्कुल, मतलब आप देखने में लगोगे ना BMW X6 आती थी ना, आती है, उस टाइप का फॉर्मेट आपको इस गाड़ी का देखने को मिलने वाला है। रियर इंटीरियर की बात करें तो मेन फीचर्स की बात करते हैं तो आपको एक तो इसमें सनरूफ देखने को मिलने वाला है, दूसरा आपको जो है एक मतलब बढ़िया इंफोटेनमेंट डिस्प्ले देखने को इस गाड़ी में देखने को मिलने वाली है। 12.8 इंच की डिस्प्ले आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाली है जो हाल फिलहाल सफारी में आ रही है, नेक्सॉन में आ रही है, वही उस टाइप की सेम डिस्प्ले सेम यूआई आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। और जो आपको जो है स्पीडोमीटर है वो भी ऑल डिजिटल देखने को मिलने वाला है। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो वही जो आपको हाल फिलहाल टाटा की सारी गाड़ियों में देखने को मिलता है उसी टाइप का आपको स्टीयरिंग व्हील इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। बात है दोस्तों अपन इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। इंटीरियर की बात करें तो आपको जो है सबसे मतलब डुअल टोन इंटीरियर आपको देखने को मिलने वाला है। एक तो रेड और ब्लैक का कॉम्बिनेशन देखने को मिलने वाला है, दूसरा टाटा पर्पल और ब्लैक का कॉम्बिनेशन भी कर सकती है, जैसे हाल फिलहाल अपनी नेक्सॉन में है उसी टाइप के आपको कॉम्बिनेशन देखने को इस गाड़ी में मिलने वाले हैं। इंटीरियर की बात करें तो आपको जो है सनरूफ भी देखने को मिलने वाला है, एडास के लेवल 2 आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है और आपको जो है इंफोटेनमेंट 12.3 इंच का इंफोटेनमेंट डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है। और जो एसी के कंट्रोल्स है ऑल डिजिटल आएंगे, steering mounted controls all digital आएंगे, अपना जो है स्पीडोमीटर है वो भी पूरा डिजिटल आने वाला है। मतलब कुल मिला के गाड़ी काफ़ी फ्यूचरिस्टिक आपको इस गाड़ी में फ्यूचरिस्टिक देखने को मिलेगा। ये हो गई इसके इंटीरियर की बात। इंजन ऑप्शंस की बात करें तो आपको जो है पेट्रोल डीजल दोनों ऑप्शंस इस गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं। 1.5 लीटर का आपको जो है डीजल इंजन देखने को मिलने वाला है, जो मतलब कुल मिला के ये बात है नेक्सॉन में जो इंजन आते हैं ना वही इंजन आपको इस गाड़ी में कैरी फॉरवर्ड किए गए हैं, हैं और थोड़ी ट्यूनिंग इस गाड़ी में चेंज की जाएगी।
ये हो गई इसके इंजन की बात। launch date की बात करें तो आपको जो है ये गाड़ी 2025 के फर्स्ट क्वार्टर तक लॉन्च होती हुई इंडिया में देखने को मिलने वाली है। मतलब 100% ये गाड़ी लॉन्च हो ही जाएगी। प्राइसिंग की बात करें तो आपको जो है 9.99 लाख से इसका बेस मॉडल जो स्मार्ट वेरिएंट आता है, और उसके बाद आएगा स्मार्ट प्लस, फिर आएगा प्योर और फिर आएगा अपना क्रिएटिव और क्रिएटिव प्लस। ये आपको इस गाड़ी में वेरिएंट्स डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में इतना ही था। मतलब टॉप मॉडल इसका लगभग लगभग 20 लाख तक ऑन रोड पड़ेगा, डीजल और ऑटोमेटिक सब कर कुरा के। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही था। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then good bye.